नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल सार्थक में। दोस्तों आज के video में आपको बताने वाला हूं Barkatullah University Bhopal के द्वारा अंडर ग्रेजुएट कोर्स के जितने भी छात्रों का एग्ज़ाम अभी रुका हुआ था, कैंसिल हो गया था, उनके लिए नया time table जारी कर दिया गया है। तो उसी की जानकारी इस video में आपको देने वाला हूं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आने वाली सभी video की notification आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो एनुअल एग्जामिनेशन है उनका जो सर्कुलर में time table में बताया गया है कि जो फाइनल ईयर के केवल छात्र हैं उनका time table जारी किया गया है। जो अंडर ग्रेजुएट के फाइनल ईयर के छात्र हैं उनके लिए ये एग्ज़ाम का time table जारी किया गया है। तो दोस्तों जून 2020 का एग्ज़ाम है। ईयर के जो बोले तो जो स्टूडेंट 19-20 में एग्ज़ाम के लिए देने वाले थे उनके लिए time table है, आप देख सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो जो पहला पेपर है Barkatullah University Bhopal का, वो बीबीए फाइनल ईयर के स्टूडेंट का है और रेगुलर स्टूडेंट का है, जो कि जून 2020 का एग्ज़ाम है 11 एम से 2 पीएम तक चलेगा, यानी सुबह 11 बजे से 2 बजे तक एग्ज़ाम इनका चलेगा। उसके बाद देख सकते हैं जो डेट है दोस्तों 29 जून से जो पहला पेपर है बिजनेस लॉ का है। उसके बाद दोस्तों जो 30 जून को एग्ज़ाम होगा ग्रुप थर्ड का, marketing, consumer, finance, working capital management या अदर जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनका है। उसके बाद दोस्तों 1 जुलाई को जो एग्ज़ाम होगा ग्रुप थर्ड का marketing, advertisement, management and sale का। उसके बाद देख सकते हैं कि जो दोस्तों तीन पेपर बचे हुए हैं वही तीन पेपर की time table बीबीए का जारी कर दिया गया है। उसके बाद जो गैपिंग की मैं बात करूं एग्ज़ाम में तो एक भी दिन गैप नहीं दिया गया है। उसके बाद दोस्तों जो बीए के स्टूडेंट हैं फाइनल ईयर के, रेगुलर या प्राइवेट दोनों का एग्ज़ाम होगा जून 2020 में। इनका जो टाइमिंग है वो तीन बजे दोपहर से छः बजे शाम तक एग्ज़ाम होगा। तीन घंटे की टाइमिंग रहेगी, ऑफलाइन मोड पे पेपर होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं उनतीस जून से पहला पेपर है फाउंडेशन कोर्स का, जो कि Hindi language and moral values आता है। उसके बाद दोस्तों सेकेंड पेपर है तीस जून को इंग्लिश लैंग्वेज। उसके बाद दोस्तों एक जुलाई को फाउंडेशन कोर्स का थर्ड पेपर है, जो basic of computer and information technology का पेपर है। उसके बाद दो जुलाई को पॉलिटिकल साइंस फर्स्ट, तीन जुलाई को पॉलिटिकल साइंस सेकेंड, चार जुलाई को हिस्ट्री का फर्स्ट और छः जुलाई को हिस्ट्री सेकेंड और सात जुलाई को हिंदी और आठ जुलाई को हिंदी, नौ जुलाई को जो दोस्तों पेपर है sociology, social work, mathematics, music, इन सब का एग्ज़ाम है। उसके बाद आप देख सकते हैं दस जुलाई को जो सेकेंड, उसी का सेकेंड पेपर होगा। उसके बाद ग्यारह जुलाई को जियोग्राफी, तेरह जुलाई को जियोग्राफी सेकेंड और चौदह जुलाई को इकोनॉमिक्स फर्स्ट और पंद्रह जुलाई को इकोनॉमिक्स सेकेंड का पेपर है। उसके बाद दोस्तों सोलह जुलाई को होम साइंस का और तो आप देख सकते हैं जो बीए के छात्र के लिए time table कुछ इस प्रकार है, किसी दिन एक भी दिन गैप नहीं किया गया है पेपर के लिए। तो आप एक बार पूरा अपना time table देख सकते हैं। पहले जो दोस्तों पेपर का जो टाइमिंग है वो देख लीजिए, उसके बाद अपना जो पेपर किस डेट में है पूरा वो देख लीजिए। उसके बाद अब चलते हैं बीकॉम के छात्रों के लिए। तो दोस्तों जो बीकॉम के छात्र हैं फाइनल ईयर के रेगुलर या प्राइवेट छात्र हैं, उनके लिए जो पहला पेपर है अकाउंट ग्रुप का है, जो लेखक समूह है, पहला पेपर है accountant income tax law and practice, जो उनतीस जून को है। उसके बाद तीस जून को सेम उसी का सेकेंड पेपर है। एक जुलाई को मैनेजमेंट ग्रुप का पेपर है, दो जुलाई को मैनेजमेंट ग्रुप का सेकेंड पेपर है और तीन जुलाई को अप्लाइड इकोनॉमिक्स का फर्स्ट पेपर है और चार जुलाई को उसी का सेकेंड पेपर है। और दोस्तों इसी प्रकार से ये बीकॉम वाले के लिए एग्ज़ाम का time table है। इसमें भी दोस्तों एक भी दिन गैप नहीं दिया गया है। उसके बाद चलते हैं बीएससी फाइनल ईयर के छात्रों के लिए जो एग्ज़ाम का time table जारी किया गया है वो उनतीस जून से पहला पेपर है फाउंडेशन कोर्स का इंग्लिश लैंग्वेज, और दूसरा है तीस जून को फाउंडेशन कोर्स का सेकंड पेपर जो कंप्यूटर है, basic computer of information technology. उसके बाद दोस्तों एक जुलाई को फिजिक्स फर्स्ट और बायो वालों के लिए बॉटनी फर्स्ट, दो जुलाई को फिजिक्स सेकंड बॉटनी सेकंड, तीन जुलाई को मैथमेटिक्स फर्स्ट जूलॉजी सेकंड, चार जुलाई को मैथमेटिक्स सेकंड जूलॉजी सेकंड, ये पेपर है। उसके बाद छः जुलाई को मैथमेटिक्स थर्ड का पेपर है और बायो वालों का उस दिन छुट्टी है। अदर जो भी बायो क्या कहते हैं बीएससी के छात्र हैं उनका एग्ज़ाम चलेगा। उसके बाद दोस्तों सात जुलाई को केमिस्ट्री फर्स्ट, आठ जुलाई को केमिस्ट्री सेकेंड और नौ जुलाई को केमिस्ट्री थर्ड का पेपर है। उसके बाद दस जुलाई को क्या कहते हैं दोस्तों अदर जो बायो केमिस्ट्री के का पेपर है, जो कि अदर जो बीएससी जो मैथ और बायो के अलावा जो बीएससी कर रहे हैं उनका एग्ज़ाम है। तो उसके बाद ग्यारह जुलाई को बायोकेमिस्ट्री और अदर इलेक्ट्रॉनिक्स सेकेंड इन सब का एक पेपर है। उसके बाद तेरह जुलाई को भी पेपर है, जो कि बायोटेक्नोलॉजी, कंप्यूटर साइंस और अन्य सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं उनका भी एग्ज़ाम है, जो कि अट्ठारह तक चलेगा। कुछ इस प्रकार से एग्ज़ाम है। उसके बाद दोस्तों अब अगले एग्ज़ाम की तरफ बढ़ते हैं, जो कि बीकॉम ऑनर्स के छात्र हैं, उनका जो एग्ज़ाम है फाइनल ईयर की रेगुलर और प्राइवेट छात्र के लिए, उनके पेपर का जो टाइमिंग है सात बजे सुबह से दस बजे तक पेपर है। उस जो पहला पेपर है मैनेजमेंट ग्रुप का ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट फर्स्ट का पेपर है, जो कि उनतीस जून को है। तीस जून को मैनेजमेंट ग्रुप का सेकंड पेपर है। एक जुलाई को अप्लाइड इकोनॉमिक्स ग्रुप का है। उसके बाद दो जुलाई को अप्लाइड इकोनॉमिक्स ग्रुप का सेकंड पेपर है और तीन जुलाई को अकाउंटिंग ग्रुप का है और चार जुलाई को अकाउंटिंग ग्रुप का सेकंड पेपर है। तो कुछ इस प्रकार से पेपर की टाइमिंग जो बीकॉम ऑनर्स के छात्रों के लिए है कुछ इस प्रकार से है। उसके बाद दोस्तों अब अगले पेपर की तरफ बढ़ते हैं। बीएससी होम साइंस के जो छात्र हैं उनके लिए जो पहला पेपर है वो तीस जून को है और इनकी जो टाइम, सॉरी दोस्तों उनतीस जून को ही है। जो पहला पेपर है नॉर्मल एंड, और सॉरी दोस्तों मैं पहले बता दूं उनकी जो पेपर की जो टाइमिंग है वो सुबह सात से दस बजे के लिए ही है। उसके बाद जो अब सब्जेक्ट रिलेटेड कुछ जो पेपर हैं उनको बता देता हूँ। नॉर्मल एंड जो उनके एग्ज़ाम रिलेटेड पर जो है उनतीस को है। उसके बाद तीस को, तीस जून को पेपर है उस जो कि अपील डिज़ाइनिंग का पेपर है। उसके बाद दोस्तों जो एक जुलाई, दो जुलाई, तीन जुलाई, चार जुलाई और छः और सात को कुछ सब्जेक्ट वाले पेपर्स हैं जो कि देख सकते हैं दोस्तों। जो लास्ट पेपर इनका जो दोस्तों है सी एन डी सेकेंड का पेपर है। और जो अब जो दूसरी बात है दोस्तों, जो लास्ट पेपर है जो B C A final year के छात्र हैं उनका जो पेपर है वो भी सुबह सात बजे से दस बजे तक चलेगा, जो कि पहला पेपर उनतीस जून को है, computer networking and internet security related है। उसके बाद तीस जून को कोर जावा का पेपर है। एक जून को सॉरी दोस्तों, एक जुलाई को मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का पेपर है और दो जून को पाइथन प्रोग्रामिंग का पेपर है और तीन जून को ई गवर्नमेंट गवर्नेंस का पेपर है और चार जुलाई को principle and practices of management का पेपर है। ये time table जारी किया गया है। तो आप देख सकते हैं डॉक्टर बी भारती रजिस्ट्रार हैं जो कि बी यू के हैं और जो एग्जामिनर हैं उनका सिग्नेचर है। तो कुछ इस प्रकार का time table जारी किया गया है। तो इसका जो ऑफिशियल time table है आप नीचे दिए गए लिंक से जाकर उसको time table को जारी करके आप पूरा देख सकते हैं। तो दोस्तों video कैसी लगी कमेंट करके बताएं। चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।